गुर्देव जी गुरुजी मैं आपसे प्रसंद दो नहीं कर सकता हूँ के वर रुकेष्ट करता हूँ कि ये हमारे मानव जीवन में जो मनुशी योनी है 84 लाक योनियों में स्रेष्ट बताई गई है ठीक है तो इसमें मानव योनी में जो बताया है पुनर जन्म के बारे में सब बैठ जाओ बेटा सब बैठो अच्छा लगेगा सब सुनो जो मानव योनी में बताया पुनर जन्म क्या ये सच है कि पुनर जन्म यानि दुबारा जन्म उसी योनी में संभव है उसी योनी में संभव है ये तो भगवान के हाथ में है पर अन्य योनिया 84 लाक योनियो होना है और यदी बीच में हैं बात आपने जैसे भारत जी भारत जड़ भारत जी एक वार म्रग बने फिर मनुष्य बन गए तो जरूरी नहीं है कि आप 84 लाकियों में जाएं हो सकता है आप चीटी बने चीटी बनके तुरंत मर गए फिर मनुष्य का तन मिल गया या डारेक् हैं को बाचा कहता है कि हमारा फू परिवार था और उस जगह पर हम रहते थे हैं वो हमारी JIMaros taught us her यह संभव है सत्य है हां ऐसा लाखिशों में करोड़ों में कोई केस ऐसा होता जिसे अपना पुनर जनम पिछला जनम याद रहता है jadi और असा होता है रहते होता है दे शरी रादे रादे गृत कृड़ी है थी हम ल Dalhara de सब्संजा कर रहे हैं हम समझाव एक ले जलोगना chron to तो ये की हैस वो अपने प यह इस वहुलो गई के बाई है आपकी न अंसे बोल दू में बना उ मत बसॊटर कर तो बिलुकल घर में मंस नेंगा तुम्य खाना है जहां तुम्हें मन करे आद में बिगड़ जाओ पर धीरे धीरे उन को सुधारो तो घर में यह सो मांस वांस नहीं अच्छा एक आदमी की चक्कर मेंपूरी रसोई बिगड़ जाए जए डिग्रद्रट्राद करें कर अब अभिट्व गुरू जी रधो giàघे जी गुरु जी प commend में गये पढ़नाला खै थे पंजब तीन सल हो गया वहीं से हम divi अबी थोरा दिन पहले भी आई थी हमारी बहन आप Łचार करके गई है पठाशाई थी अउन उनने हम को ग्यां दिया हमारा दो पोता है ओ बहुत सरफ परड़ी के काम करना नहीं चाहता है हाँ तो उसको आप थोरा सा आशिरबाद देगी है कि ओ काम करें बिल्कुल आशिरबाद खुश्रों यहां लियाना वे टागे माइक वो बहन को देना वहां फिर उसके बाद यहां लियाना सब रादे रादे गुरुजी आपके चंडॉम मेरा कोटी-कोटी तनार, खूश रही, गुरुजी मीरा प्रहश्ल यह है कि कभी-कभी हमें ऐसा पूजा करते से महें लगता है कि हम किसी स्वार्थ की वजए से पूजा तो नहीं कर रहे हमारा इसमें कोई स्वार्थ तो नहीं ह तीक है, यदि कोई स्वार्थ है भी, तो कोई बुरा नहीं है, भगवान उसे पूरा करेंगे, धीरे-धीरे इतने जल्दी हैंगे हम निस्काम नहीं होते, पर हो जाएंगे, अभी सकाम एक्छाएं तो सब की होती है, और वो एक्षाएं भक्त भगवान सी कह सकता है तो शुरू में एक्षाएं होना कोई बुरा नहीं है पर वो एक्षाएं आखरी में आपको निस्काम हो जाना चाहिए जी गुरुजी भगवान सब जानते हैं कि मेरे भक्तों को क्या चाहिए सब देते हैं गुरुजी मेरे एक प्रश्ण था कि जो मूल मंत्र है ना उसमें जो तीछा वाला श्लोग है लक्ष्मी नात समारंभाम उसका अर्थ क्या है? हमारी परंपरा कहां से शुरू ही लक्षमी नाथ, लक्षमी से शुरू, लक्षमी नाथ समारंभाम नाथ यामन, इसके आचारे नाथ मुनी हुए हैं, है ना असमदाचारे परियंता में से ऐसी परंपरा को हम, बंदे गुरु परंपरा, हम सभी आचारे चरणों को जहां से ये संप्रदाश शुरू हुई है, वहां से लेके अभी तक के सभी आचारियों को प्रणाम है, सभी का नमस्कार है इस मंत्र में. तन्यवाद गुरुजी रादे रादे गुरुजी, गुरुजी आपकी जर्णों मेरा कोटी कोटी प्रणा, गुरुजी मेरे एक कोशन है कि हमारा सच्चा हिटकारी कौन होता है? सच्चे हितकारी तो हमारे माता पिता और भगवान ही है तो संसार में देखो तो माता पिता और गुरू फिर भगवान सबके तो पहले तो भगवान ही है पर अभियोहार में आप माता पिता की बात मानो वो हितकार बात करते है हाँ बेटा सब बैड़ जाओ ऐसे न चीना अच्छे कामों को करते हो अच्छे काम सारे करो बुरे काम एक भी नहीं गुरुजी हमाज अपने गौपाल जी लाएं उनका नाम बता दीजिए अभी अंदर बैठीगे तब बता दीजिए